Hello students, welcome to academy. ये हमारा synonyms और antonyms का Part-4 है। इसके पहले हम 1, 2, 3 ऐसे तीन पार्ट देख चुके हैं। यदि वो पार्ट को आपको देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसका लिंक देख सकते हैं और पूरा देख सकते हैं। हर एक पार्ट में हमने 20 वर्ड्स लिए। ये ऐसे वर्ड्स है जो न्यूज़पेपर में, कंपटीशन एग्जामिनेशंस में बहुत कॉमन होते हैं। तो ये वर्ड्स आप लोगों के लिए किसी भी कंपटीशन एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है ज़ेनोफोबिक। ये एक एडजेक्टिव है। ज़ेनोफोबिक का मतलब होता है आप यदि किसी तरीके से किसी से दूरी बनाए रखे हुए, आप यदि रेसिस्ट है उनको इंटॉलरेंट कर रहे, जैसे रेसिस्ट लोग होते हैं, यदि काले सफेद की हम बात करें तो एक जो है जो सफेद है वो काले को टॉलरेट नहीं करता, तो इस तरह की चीजों को हम क्या बोलते हैं, ज़ेनोफोबिक। तो इसका synonyms क्या हो जाएगा हमारा, पहला प्रेजुडाइज, दूसरा इंटॉलरेंट, तीसरा रेसिस्ट और चौथा हो जाता है जिंगोइस्ट। जबकि जस्ट हम इसके ऑपोजिट जाए तो आप क्या है, किसी के साथ भेदभाव नहीं कर रहे, रेसिज्म नहीं कर रहे हैं, उनके साथ क्या कर रहे हैं आप, भाईचारा अपनाए हुए हैं। तो antonyms क्या हो जाएगा, फेयर, इम्पार्शल और पेशेंट। दूसरा वर्ड जो है हमारा वो है फ्रे। फ्रे एक वर्ब है। यदि फ्रे का देखा जाए मीनिंग तो फ्रे मतलब किसी से आप कंटेस्ट करते, कंपटीशन कर रहे हैं, तो उसको क्या बोला जाता है, फ्रे बोला जाता है। Synonyms इसलिए क्या हो गया, इसका सेम मीनिंग क्या हो गया, कंटेस्ट हो गया, कंपटीशन हो गया और फाइट हो गया। जबकि हम यदि इसके ऑपोजिट में जाए, antonyms में जाए, तो हम किसी के साथ कंपटीशन नहीं कर रहे, हमारा उसके साथ एक अच्छा समझौता बना हुआ है। तो हमारे कौन से वर्ड्स हो जाएंगे, हार्मोनी, एग्रीमेंट और इम्प्रूव। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो वर्ड है वो है ट्रायल ब्लेजिंग। ये भी एक एडजेक्टिव है और ट्रायल ब्लेजिंग की बात करें मतलब किसी चीज में हम यदि नयापन लाते, इनोवेशन लाते, कुछ नया ढूंढते, डिस्कवरी करते, तो उसको ट्रायल ब्लेजिंग बोला जाता है। तो synonyms क्या हो गया, पायोनियर, इनोवेटिव और नॉवेल। जबकि यदि हम इसके अपोजिट antonyms में चले जाए तो क्या है, किसी चीज में हम इनोवेटिव, नयापन नहीं ला रहे। जब हम इनोवेटिव नहीं है, हमारी सोच यदि कुछ नई डिस्कवर करने की नहीं है, तो हम क्या हो जा रहे हैं, इसके जस्ट इनोवेटिव के जस्ट ऑपोजिट अनएजुकेटेड और स्टेल। नेक्स्ट जो हमारा वर्ड है वो है इको। ये एक नाउन है। इको मतलब आप देखे होंगे यदि किसी तरह का हम साउंड करते एक खाली कमरे में चिल्लाते तो हमको वो आवाज हमारे कानों में वापस आती है, तो क्या होता है, ये रिपीट होता है। इसलिए इको का सेम मीनिंग synonyms क्या हो गया, रिपीट होना, रीस्टेट या रीइटरेट करना। जबकि इसका जस्ट ऑपोजिट क्या होगा, यदि हम कुछ बोल भी रहे या कुछ है कर रहे तो वो रिपीट नहीं हो रहा है, वो एकदम साइलेंट है। तो antonyms ऑपोजिट मीनिंग हो गया साइलेंस और म्यूट। उसके बाद है आर्टिकुलेट। आर्टिकुलेट एक एडजेक्टिव है। आर्टिकुलेट मतलब होता है आप किसी चीज को यदि एक्सप्रेस कर रहे हैं, उसको बता पा रहे हैं, उसको एक्सप्लेन कर पा रहे हैं, तो उसको बोला जाता है आर्टिकुलेट। तो सेम मीनिंग synonyms इसका क्या हो गया, इनंसिएट, एक्सप्रेस और मेंशन। जबकि हम इसके ऑपोजिट antonyms में जाए तो क्या हो जाता है, आप किसी चीज को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, तो आप क्या है, डम्प है, आप स्पीचलेस है, आप कुछ बोल नहीं पा रहे, आप साइलेंट है। अगला वर्ड है फ्रेजाइल। फ्रेजाइल एक एडजेक्टिव है। फ्रेजाइल का मतलब होता है, आप, ये बहुत कॉमन वर्ड है, कई बार आपने यूज किया होगा या पढ़ा होगा। फ्रेजाइल मतलब होता है आप यदि वीक है, सुस्त है, तो आपको क्या बोला जाता है, फ्रेजाइल। तो synonyms सेम मीनिंग क्या हो गया, वीक, फ्रेल और फीबल। जबकि इसका ऑपोजिट मीनिंग क्या होगा, antonyms, आप बहुत स्ट्रांग है, वीक का ऑपोजिट स्ट्रांग होता है, तो आप यदि बहुत स्ट्रांग है तो antonyms क्या हुआ है, अनब्रेकेबल, स्ट्रांग और फर्म। उसके बाद है हमारा आर्डस। आर्डस एक एडजेक्टिव है। आर्डस मतलब होता है यदि आप बहुत ज्यादा टफ है, बहुत कठिन इंसान है या कोई कठिन चीज है, तो आपको आर्डस वर्ड से, आर्डस वर्ड आपके लिए यूज किया जाएगा। तो आपका सेम मीनिंग synonyms क्या हो गया, टफ, डिफिकल्ट और चैलेंजिंग। जबकि जस्ट इसका ऑपोजिट मीनिंग क्या होता है, antonyms क्या होगा, आप डिफिकल्ट नहीं है तो आप क्या है, इजी है, सिंपल है, फैसाइल है। अगला वर्ड है जेटिसन। जेटिसन एक वर्ब है। जेटिसन का मतलब होता है यदि आप किसी चीज को रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है, उसको स्क्रैप कर देते हैं, आप उस चीज को नहीं मानते, तो वो उसका मीनिंग हो जाएगा, मतलब synonyms सेम मीनिंग क्या होंगे, डिस्कार्ड, स्क्रैप और रिजेक्ट। जबकि इसका जस्ट ऑपोजिट क्या होगा, आप किसी चीज को रिजेक्ट नहीं कर रहे, उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो ऑपोजिट मीनिंग antonyms क्या होंगे, एडॉप्ट, रीयूनियन, एक्वायर। तो ये जेटिसन के ऑपोजिट मीनिंग हो गए। अब हम देखते हैं नेक्स्ट वर्ड, वो है हंच। हंच एक नाउन है। हंच का मतलब होता है यदि कोई चीज की आपको फीलिंग्स आती है, आप सोच पाते कि ऐसा होगा या ऐसा हो सकता है, ऐसा हुआ होगा। जैसे उदाहरण के लिए यदि आप लोग दोस्त लोग हैं पांच, उसमें से एक यदि कहीं घूम जाए और बहुत समय से ना दिखे तो आप लोग के मन में कुछ फीलिंग्स आने लगती है कि उसके साथ ऐसे हुआ होगा। तो ये इसका मीनिंग होता है, मतलब synonyms. तो क्या वर्ड यूज करेंगे हम उसके लिए, फीलिंग, इंट्यूशन और गैस। वही इसका ऑपोजिट क्या होगा, आप तो किसी तरह की फीलिंग्स आपके मन में नहीं आ रही, आप कोई इमेजिनरी सोच नहीं बना रहे, तो आप क्या है, रियल है, मतलब antonyms हो गए रियलिटी, ट्रूथ और स्ट्रेटन। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ग्रेटिट्यूड। ग्रेटिट्यूड हमारा नाउन है। देखिए ग्रेटिट्यूड भी एक कॉमन वर्ड है, कई बार आप लोगों ने यूज किया होगा या सुना होगा कि कुछ यदि हम किसी के लिए, कोई हमारे लिए कुछ करता है या हम किसी के लिए कुछ करते तो हम उसके प्रति फिर ग्रेटिट्यूड पेश करते। ग्रेटिट्यूड मतलब होता है एक तरीके से धन्यवाद। तो synonyms क्या हो गए, thanks, recognition, regard. वही इसका ऑपोजिट क्या हो गया, हम किसी को यदि thanks धन्यवाद दे रहे हैं तो उसके जस्ट ऑपोजिट में हम क्या करेंगे, हम उसके प्रति धन्यवाद नहीं, हम उसके प्रति डिसलॉयल है, इनग्रेटिट्यूड है, थैंकलेसनेस है। तो ये तीनों क्या हो गए, ग्रेटिट्यूड के ऑपोजिट मीनिंग हो गए। उसके बाद आता है फ्यूचरिस्टिक। ये भी एक एडजेक्टिव है। फ्यूचरिस्टिक मतलब यहाँ पर फ्यूचर दिया है, फ्यूचर का मतलब आपको पहले से ही पता है, भविष्य। तो फ्यूचरिस्टिक का मतलब होता है यदि आप कुछ नया करते हैं, कुछ इनोवेटरी करते, ओरिजिनल करते हैं, कुछ आगे की सोचते और आगे का कर पाते हैं, तो वो होता है फ्यूचरिस्टिक। तो सिनोनिम सेम मीनिंग क्या हो गया, एडवांस्ड, ओरिजिनल और इनोवेटरी। जबकि इसका ऑपोजिट मीनिंग antonyms क्या होंगे, आप कुछ नया नहीं कर पा रहे, कुछ नया खोज नहीं पा रहे, तो आप क्या है, ओल्ड फैशन है, कंजर्वेटिव है, कन्वेंशनल है। कंजर्वेटिव मतलब आपको वैसे भी पहले मैंने बताया था, कंजर्वेटिव मतलब यदि आपके प्रति आपके पास कोई सोच है तो आप उस सोच को बदलना नहीं चाहते समय के साथ। नेक्स्ट वर्ड है हमारा विथर। विथर एक वर्ब है। विथर का मतलब होता है आप यदि एकदम वीक हो गए हैं, आप डिमिनिश हो रहे हैं, मतलब आगे बढ़ने की जगह, स्ट्रांगनेस दिखाने की जगह आप में क्या आ गया, एक आलसपन आ गया है, आप में एक कमी टाइप की आ गई, तो उसको क्या बोला जाता है, विथर। तो इसका सिनोनिम सेम मीनिंग क्या हो गया, डिमिनिश, ड्विंडल और वीकन। जबकि इसका जस्ट ऑपोजिट मीनिंग antonyms क्या होंगे, आप वीक नहीं हुए, आप आगे बढ़ रहे, आप ग्रो कर रहे, आप फ्लोरिश कर रहे, आप ब्लूम कर रहे हैं। उसके बाद आता है बेफल। बेफल एक वर्ब है। बेफल का मतलब होता है यदि आप एकदम कंफ्यूज है, आप किसी चीज को जैसे होना चाहिए एग्जैक्ट उसकी समझ जो होनी चाहिए उस समझ के साथ नहीं है, आप यदि कंफ्यूज है तो उसको हम क्या बोलते हैं, बेफल। तो synonyms, तो इसका सेम मीनिंग हो गया कंफ्यूज, परप्लेक्स, मिस्टिफाई। जबकि जब इसके जस्ट हम ऑपोजिट में antonyms में चले जाए तो आप क्या है, आप कंफ्यूज नहीं है, आप किसी भी चीज को, किसी भी मुद्दे को बहुत अच्छे से इंटरप्रेट कर पाते हैं, एक्सप्लेन कर पाते हैं। तो antonyms हुआ इंटरप्रेट, असिस्ट और एक्सप्लेन। उसके बाद है ग्लेरिंग। ग्लेरिंग एक वर्ड है। ग्लेरिंग का मतलब होता है आप किसी चीज में ऑब्वियस है। ऑब्वियस मतलब आपने कई बार ये वर्ड यूज किया होगा ऑब्वियसली। ऑब्वियसली मतलब हम किसी पर्टिकुलर किसी चीज के लिए, पर्टिकुलर कोई मैटर या मुद्दे के लिए ऑब्वियस होते कि हाँ ऑब्वियसली ये तो ऐसा ही होगा, हम कई बार बोलते हैं ये तो ऐसा ही होगा। तो synonyms क्या हो गया, ऑब्वियस, फ्लेग्रेंट, ब्लेटेंट। जबकि हम इसके ऑपोजिट मीनिंग में जाए, मतलब antonyms में जाए, तो आप किसी चीज में ऑब्वियस नहीं है, आपको पता नहीं है, मतलब आप मानते नहीं है कि ऐसा ही होगा, तो आपकी यदि वैसी सोच नहीं है तो आप क्या होंगे, आप डल होंगे, डीम होंगे, डस्की होंगे। अगला वर्ड है इम्पेस। इम्पेस एक नाउन है। इम्पेस मतलब किसी भी चीज में रुकावट आना, या फिर बोलिए कि एक डेड एंड आ जाना कि हाँ ये तो बस यहाँ पे रुक जाएगा, इसके आगे ये नहीं हो सकता। तो synonyms क्या हुए, इसके सेम मीनिंग क्या हुए, डेडलॉक, स्टेलमेट, स्टैंड ऑफ। जबकि इसका ऑपोजिट मीनिंग जो antonyms है वो क्या होंगे, आप यदि किसी चीज में डेड एंड में नहीं है कि ये यहाँ पे रुक जाएगा, आप बढ़ रहे हैं आगे, तो क्या होगा antonyms, एडवांस, हेडवे, पासेज।
नेक्स्ट आता है कंसेंसस। कंसेंसस मतलब दो लोगों के बीच में या किसी के बीच में यदि एक समझौता हो जाता है किसी मुद्दे पर कि वो भी मान जा रहा है उस बात को, आप भी मान जा रहे हैं, तो दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हो जाता है। तो synonyms सेम मीनिंग क्या हुआ? Agreement, harmony, concord. जबकि इसका अपोजिट मीनिंग antonyms क्या होगा? दो लोगों के बीच में किसी तरह का एग्रीमेंट, एक समझौता नहीं है, तो दोनों के बीच में क्या हो जाएगा? Conflict, discord, disagreement. Next word है क्यूपिडिटी। क्यूपिडिटी एक नाउन है। क्यूपिडिटी का मतलब होता है यदि आपको किसी चीज की बहुत ज्यादा लत लग जाना बोलते हैं, जिसको हम एक्सट्रीम डिजायर है, तो उसको हम बोलते हैं क्यूपिडिटी। तो सिनोनिम सेम मीनिंग क्या हो गया? ग्रीड, डिजायर, लस्ट। और इसका जस्ट ऑपोजिट मीनिंग antonyms क्या होगा? किसी चीज में आपकी बहुत ज्यादा ललक नहीं है, करने की इच्छा नहीं है, या उस चीज को लेकर आपकी इच्छा नहीं है, तो आप क्या है? Distaste, dislike, disaffection. उसके बाद आता है स्टिंगी। स्टिंगी एक एडजेक्टिव। स्टिंगी का मतलब होता है मतलबीपना। यदि आप बहुत मीन है, बहुत घटिया है, आप में मतलबीपना भरा है, तो उसको स्टिंगी बोला जाता है। तो सिनोनिम सेम मीनिंग क्या हो गए? Mean, miserly, cheap. वही इसका ऑपोजिट मीनिंग antonyms क्या होंगे? यदि आप मतलबी नहीं तो आप बहुत जेनरस है, आप किसी भी चीज को लेकर, किसी भी मुद्दे को लेकर खुले मन से किसी की भी आप मदद करते हैं, तो ऐसे लोगों को बोला जाता है जेनरस, बेनेवोलेंट और लिबरल। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है एस्केलेशन। एस्केलेशन एक नाउन है। एस्केलेशन मतलब होता है एस्केलेट, हम कई बार वर्ड यूज करते हैं एस्केलेट। एस्केलेट मतलब हाई होना, उड़ना, आगे बढ़ना, तो उसको बोला जाता है एस्केलेशन। तो इसका सेम मीनिंग synonyms क्या हो गया? Rise, increase, search. वही इसका antonyms अपोजिट मीनिंग क्या होगा? आप यदि उड़ नहीं रहे, आप यदि आगे नहीं बढ़ रहे, आप में इंक्रीज या उठने की क्षमता नहीं, तो आप क्या है? अबेट, रिडक्शन और कॉन्ट्रेक्शन। नेक्स्ट और आखिरी वर्ड है वोटरी। वोट ये नाउन है। इसका सेम मीनिंग synonyms क्या होते हैं? वोटरी का मतलब होता है आप यदि किसी को फॉलो करते हैं, आप किसी के डिसाइपल है, आप भक्त है किसी के, आपको किसी की चीज कोई अच्छी लगती है तो आप उसको कंप्लीटली क्या करते हो, उसी की बात सुनते हो और उसी के फॉलोअर बन जाते हो। तो synonyms सेम वर्ड क्या होंगे इसके? डिवोटी, डिसाइपल और फॉलोअर। जबकि इसका antonyms अपोजिट मीनिंग क्या होगा? यदि आप किसी के डिसाइपल नहीं है, आप किसी के भक्त नहीं है, उसको फॉलो नहीं करते, तो आप क्या है? डिफेक्टर है, ट्रेटर है, टर्नकोट है। Thank you.